नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे SINTEX INDUSTRIES के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, उस चीज़ के बारे में अब डिस्कस करके गाइस कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये डीलिस्ट हो चुकी है। तो अब हम आपके लिए ये क्लियर करेंगे कि आप लोगों को कब पैसे मिलेंगे और क्या बोलते हैं कितने पैसे मिल सकते हैं, या मिलेगा भी कुछ, या आप लोग जो है अपना कैपिटल पूरी तरह से इसमें बर्बाद कर चुके हो। सारा जो है हम आपके लिए गाइस क्लियर कर देंगे, तो वीडियो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो गाइस सबसे पहले जो है हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि कंपनी डीलिस्ट क्यों हुई। सो गाइस कंपनी इसलिए डीलिस्ट हुई क्योंकि जो एनसीएलटी थी उन्होंने रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को जो है पूरी तरह से जो है परमिशन दे दी थी कि वो 100% जो है एक्वायर कर सकते हैं SINTEX INDUSTRIES को। सिंटेक्स इंडस्ट्री के जो बोर्ड मेंबर थे उन्होंने भी जो है अपनी रजामंदी दे दी थी। तो गाइस इस शेयर में आपको दिख रहा था कंटिन्यूसली लोअर सर्किट लग रहे थे, रिटेल इन्वेस्टर्स को जो है ट्रैप किया जा रहा था और हमने आपको उसी टाइम जो है वार्निंग दी थी कि आप लोग जो है स्टॉक से निकल जाइए, अगर आपको कहीं भी मौका मिले इस स्टॉक से निकल जाइए और कोई भी फ्रेश बाइंग जो है स्टॉक में मत कीजिएगा। तो गाइस अब मोटे-मोटे दो चीज़ हो सकती है, हमने आपको पहले भी बता के रखा है। एक एनालिस्ट होते हैं जो एनएससी के वहाँ होते हैं, वो देखते हैं सबसे पहले कि क्या बोलते हैं कहाँ पे सबसे ज़्यादा डिमांड थी स्टॉक की, फिर वहाँ पे वो एवरेज निकालते हैं, फिर उस हिसाब से जो है वो अपने शेयर होल्डर्स को पैसा देते हैं जिनके वहाँ शेयर्स होते हैं। या तो एक दूसरा तरीका होता है जो काफ़ी डिफिकल्ट होता है, आपको खुद जो है एक बायर ढूंढना पड़ता है मार्केट में कि वो आपके स्टॉक्स खरीद सके, लेकिन वो रिटेल इन्वेस्टर नहीं कर पाते क्योंकि आप लोगों के वहाँ बहुत कम क्वांटिटी में स्टॉक्स होते हैं, उतने कम क्वांटिटी को कोई भी खरीदता नहीं है। तो गाइस यहाँ पे मुझे बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है, आप लोगों का पैसा जो है बर्बाद हो चुका है। अब बहुत कम चांसेस है कि कोई बड़ा बेनिफिट जो है आप लोगों को मिलेगा जो रिटेल इन्वेस्टर हैं, क्योंकि आप लोगों के स्टॉक जो है कई सालों तक ऐसे ही पड़े रह सकते हैं क्योंकि इन प्रोसेस में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो अब मैं आपको यही राय दूंगा, अब आप लोग कुछ उम्मीद ज़्यादा मत रखिएगा, यहाँ पे अब कुछ नहीं होने वाला। और जो यूट्यूबर्स आपको लल्लू लाल बना रहे थे कि SINTEX INDUSTRIES को खरीदिए, ये मल्टी बैग रिटर्न देंगे, ज़रा उनको रिपोर्ट कीजिए, और वो लोग जो है ऐसे ही आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे। तो अब जो है प्रोसेस में काफ़ी टाइम लगेगा गाइस इस चीज़ में, तो जो भी LATEST UPDATE आती रहेगी sintex से रिलेटेड हम आपको जो है अपडेट रखेंगे। बाकी अब आपके हाथ में कुछ नहीं है गाइस, अब जो है प्रमोटर्स मिलके ही जो है वो डिसाइड करेंगे कि कंपनी के आगे क्या करना चाहिए और शेयर होल्डर्स को आने वाले टाइम में कितना हिस्सा मिलेगा। तो गाइस थैंक यू.